दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि अगर कोई भी पार्टी आपको चेक देता है, चेक देने का चाहे जो भी रीज़न हो, लेकिन जब आप उस चेक को बैंक में क्लियर करने के लिए लगाते हैं तो फिर वह चेक बाउंस हो जाता है और फिर उसके बाद आप अपने वकील के माध्यम से उसे लीगल नोटिस भिजवाते हैं। आप यह सोचकर इस आशा में लीगल नोटिस भिजवाते हैं कि जब उसे लीगल नोटिस रिसीव होगा तो फिर वह यहाँ पर आपके पैसों को लौटा देगा, लेकिन यहाँ पर नोटिस करने के बावजूद भी वह पैसा नहीं लौटाता है। जब आप बैंक में चेक लगाते हैं तो फिर वह चेक बाउंस हो जाता है और जनरली बैंक से जो रिटर्न मेमो मिलता है तो यहाँ पर यही रीज़न लिखा रहता है कि उसके अकाउंट में उतना पैसा नहीं था, इस वजह से यहाँ पर चेक बाउंस हो गया। लेकिन जब आप उसे कॉल करते हैं तो फ़ोन नहीं उठाता है और जब लीगल नोटिस दिलवाते हैं फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है। कई लोगों का यह समस्या था। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आपने तो लीगल नोटिस भिजवा दिया, फिर उसके बाद आगे का आखिर क्या प्रोसेस होगा। दोस्तों, यहाँ पर अगर आपने उसे लीगल नोटिस भिजवाया फिर भी अगर वह कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है, जनरली लीगल नोटिस में पंद्रह दिनों का समय दिया जाता है, लेकिन वह पंद्रह दिन क्रॉस हो जाता है फिर भी वह कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है, तो यहाँ पर आप उसे रिमाइंडर नोटिस एक और भिजवा सकते हैं। या आप पर डिपेंड करता है, आपका जो भी वकील है आप उनसे बात करें और अगर आपको वहाँ सलाह देते हैं तो आप रिमाइंडर एक और नोटिस भिजवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जब एक नोटिस गया, अगर उसे रिस्पॉन्स देना होता तो फिर वह उसी नोटिस से रिस्पॉन्स देता है, तो यहाँ पर कम ही चांस है कि जब रिमाइंडर नोटिस जाएगा तो फिर वह पैसा लौटाएगा। लेकिन आप यहाँ पर एक और रिमाइंडर नोटिस भी भिजवा सकते हैं, या आप पर डिपेंड करता है, आप अपने वकील से इस पर राय विचार कर लें। उसके बाद भी अगर वह पैसा नहीं लौटाता है तो फिर आप यहाँ पर अपने सेशन कोर्ट में यहाँ पर उसके ऊपर मुकदमा दर्ज करवा सकते हैं। आप कोर्ट में वकील के माध्यम से केस फाइल करवाएंगे और जब कोर्ट में केस फाइल होगा तो फिर उसे कोर्ट से नोटिस जाएगा और अगर वह कोर्ट के नोटिस को भी इग्नोर करेगा तो फिर यहाँ पर उसके खिलाफ कोर्ट से वारंट जारी हो सकता है। फिर यहाँ पर पुलिस उसे गिरफ्तार करके कोर्ट में पेश करेगी और अगर वारंट भी निकल जाए फिर भी अगर वह पुलिस के पकड़ में नहीं आए तो फिर यहाँ पर उसकी कुर्की जब्ती तक हो सकती है। यहाँ उसकी एक छोटी सी लापरवाही उसके ऊपर भारी पड़ सकता है और यहाँ पर चेक का जो भी अमाउंट था उसका दोगुना अमाउंट उसे लौटाना पड़ सकता है और साथ ही साथ आपका जितना समय बर्बाद हुआ, आप मानसिक रूप से परेशान हुए, आप उसका भी मुआवजा ले सकते हैं। और अगर पैसा नहीं लौटाता है तो उसे जेल तक जाना पड़ सकता है और यहाँ पर उसकी जो भी प्रॉपर्टी है उसकी कुर्की जब्ती करके कोर्ट यहाँ पर आपके पैसे का रिकवरी कराएगा। तो यहाँ पर किसी भी पार्टी को अगर कोई भी नोटिस प्राप्त होता है, अगर उसने किसी को चेक दिया था और अगर वह चेक बाउंस हो जाता है तो यहाँ पर उसकी भलाई इसी में है कि वह पैसा लौटा दे, नहीं तो अगर बगल वाला पार्टी कोर्ट चला जाता है तो फिर यहाँ पर उसे पैसा लौटाना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर चेक बाउंस हो जाता है तो यह एक अपने आप में अपराध है और यह क्रिमिनल केस की श्रेणी में आता है। इसमें आरोपित की गिरफ्तारी भी हो सकती है, यहाँ पर उसके ऊपर फाइन भी लग सकता है। कोर्ट के आदेश का भी पालन नहीं करेगा तो यहाँ पर उसकी कुर्की जब्ती तक हो सकती है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर चेक बाउंस से संबंधित आपके मन में कोई भी सवाल है या फिर अगर आप चेक बाउंस से संबंधित किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप बेझिझक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं निश्चित ही आपके टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूजर नेम है प्रितेश वन फाइव एट फोर। आप हमें वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।